Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। हम यहाँ पर यानी कि हम यानी हमारा चैनल आपके लिए बेइंतहा कोशिश करता है कि आपकी स्टडी में किसी भी तरह की बाधा नहीं आए। अर्थात हमारे चैनल पर दिखाए जाने वाले सभी वीडियोस आपको टोटली 100% फ्री प्रोवाइड कराए जाते हैं। हम यहाँ पर आपसे किसी भी तरह के पेमेंट की मांग नहीं करते हैं, या हम बोले कि दो वीडियो आपको दिखा दिए, तीसरा वीडियो देखने के लिए आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा या कोई पैकेज परचेज करना पड़ेगा, ऐसा हम कुछ भी नहीं करते। हमारे चैनल पे किंडरगार्टन से लेकर class 12 तक के लिए state board, Hindi medium, English medium, NTSE, olympiad, जितना भी आपके वीडियोस आते हैं वो 100% फ्री होते हैं। क्यों? क्योंकि हम विश्वास करते हैं कि हमारे देश के सभी बच्चे बहुत ही अच्छी एजुकेशन प्राप्त करें, इसीलिए हम आपको 100% फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कराते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, आते हैं आज के वीडियो पे। जैसा कि आप देख रहे हैं, आज का हमारा वीडियो है class 12th Hindi elective syllabus के लिए। हमारी बुक है Antra bhag 2, जो हमारे दो खंडों में विभाजित है, काव्य खंड और गद्य खंड। तो ये जो हम आज का पाठ ले रहे हैं ये है काव्य खंड की, ये जो हमारा पाठ है 10, ramchandra chandrika. तो यहाँ पर जो है केशवदास द्वारा जो है उन्होंने ramchandra chandrika रचना करी थी, उसके कुछ यानी कि तीन छंदों को यहाँ पर प्रस्तुत किया गया है। तो यहाँ पर हम जो करने जा रहे हैं इन छंदों का डिटेल एक्सप्लेनेशन हम पहले कर चुके हैं। यहाँ पर हम क्विक चैप्टर रिवीजन करें, कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, यानी कि फटाफट हम चैप्टर को रिवाइज करेंगे, क्योंकि बहुत सारे टेस्ट और एग्जाम्स हमारे होते रहते हैं, तो हमको ऐसा लगता है कि हम फटाफट रिवाइज कर सकें। तो इसलिए पहले अच्छे से समझिए जो वीडियोस पहले अपलोडेड हैं, जिनमें हमने पूरा डिटेल एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, उसको समझिए, फिर इन वीडियोस को देखिएगा जो आपके कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है, क्योंकि ये आपके सिर्फ रिवीजन के लिए है, जिनमें हम छंदों यानी कविताओं को पढ़ते हैं, फिर उसके बाद इसके छोटे छोटे से सार को समझते हैं कि एक्चुअल इसमें क्या बताया गया है, फिर कुछ प्रश्नोत्तरों को देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। हैं इसमें तीन छंद हैं। तो पहला जो छंद है वो है सरस्वती वंदना, यानी कि पहले छंद में सरस्वती वंदना हमारे सामने प्रस्तुत की गई है। तो पहले इसको पढ़ते हैं, फिर समझते हैं। बानी जगरानी की उदारता बखानी जाई ऐसी, मति उदति उदार कौन की भई। देवता प्रसिद्धि सिद्धि ऋषिराज तप वृंद कहीं कहीं हारे, सब कहीं न काहू लई। भावी भूत वर्तमान जगत बखानत है, केसुदास क्यों न हूँ ना बखानी काहू पे गई। पति बर नए चार मुख पूत बर नए, पांच मुख नाते बने सठ मुख तद तदपि नहीं नहीं। तो अब यहाँ पर क्या बता रहे हैं, सरस्वती जी की जो महानता को है बहुत से लोगों ने बखानने की कोशिश करी, मगर हमेशा वो पूरी तरीके से उनके बारे में कोई भी बता नहीं पाया है।
चार मुख वाले उनके प्रति, यानी कि ब्रह्मा जी उनके चार मुख वाले प्रति हैं और पांच मुख वाले नाती हैं, और जो षट मुख वाले हैं वो उनके आगे बखान रहे हैं। तो यहाँ पर जो है चीजें बताई गई हैं कि किस तरीके से पति बने चार मुख, पूत बने पांच मुख, नाती बने छठ मुख, यानी कि पति जो हैं वो चार मुख वाले हैं, उनके पुत्र जो हैं वो पांच मुख वाले हैं और छह मुख वाले उनके नाती हैं। मतलब इतना सब होने के बावजूद भी उनकी उदारता, उनकी प्रसिद्धि को अगर लोग बखानने बैठते हैं तो कोई उन्हें बता नहीं पाता है। तो ये तो प्रथम छंद हो गया। अब द्वितीय छंद में हम आते हैं। यहाँ पर पंचवटी वन वर्णन है कि यहाँ पर लक्ष्मण जी जो हैं वो उर्मिला को जो है पंचवटी वन की उदार बता रहे हैं कि ये यहाँ पर वन कैसा है उसके बारे में बताने की कोशिश कर रहे हैं। क्या है? सब जाति फटी दुख की दुपटी कपटी न रहे जहां एक घटी, निघटी रुचि मीचु घटी हूं घटी जग गति जतिन की छूटी तटी, अघ अघ ओघ की बेरी ई कटी बिकटी निकटी प्रकटी गुरु ज्ञान गटी, चहु और नाचती मुक्ता नटी गुनी घूर गटी बन पंचवटी। तो यहाँ पर लक्ष्मण जी बता रहे हैं कि ये पंचवटी को ध्यान से देखो उर्मिला तुम, यहाँ पर चारों तरफ अगाध शांति है, यहाँ पर एक से एक नीच व्यक्ति भी आ जाए, इतना कपटी व्यक्ति भी आ जाए तो भी यहाँ साधु बन जाता है। यानी कि ये लोगों के मन से जितनी बुरी भावनाएं हैं यहाँ पर रहकर वो निकल जाती हैं और जितना भी नीच व्यक्ति हो वो एकदम साधु बन जाता है। चारों तरफ देखो यहाँ पर शांति है, श्रद्धा है, सदविश्वास है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर राम रहकर गए हैं, इसलिए यहाँ पर इतनी शांति है, इतनी शुद्धता है यहाँ पर। अगला छंद देखते हैं। अंगद, अंगद जो है वो श्री राम जी के दूत बनकर गए थे रावण के पास में। तो भाई राम जो है अंगद का पैर उन्होंने टिका लिया, सब बोले थे कि भाई हिलाओ हिलाओ हिलाओ, लेकिन कोई नहीं हिला पाया उनका उनका जो क्या कहते हैं पैर, वो जमा लिया उन्होंने कस के। तो यहाँ पर वो श्री राम जी की के बारे में उदारता व्यक्त करते हुए कहते हैं, क्या कह रहे हैं? सिंधु तरियो उनको वानरा तुम पे धनु रेखा गई न तरी, बांधयो बांधत सो न बनियो उन बांधरी बांध के बाट बनी करी। श्री रघुनाथ प्रताप की बात तुम्हें दस कंठ न जानी परी, तेलनी तूलनी पूछ जरी न जरी, जरी गई जरी लंका जराई जरी। तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं अंगद कि जो है सिंधु, सिंधु नांग के हनुमान जी का एक वानर, अर्थात हनुमान जी यहाँ पर आ गए।
मगर तुमसे लांग के पूरा समुद्र लांग कर यहाँ पर आ गए, मगर तुमसे जो है लक्ष्मण जी की खींची हुई एक रेखा ना लांगी गई। लक्ष्मण रेखा खींची थी ना, वो ना लांग पाए थे, सीता जी को छल से बाहर बुलाया था उन्होंने, तो तुमसे वो एक रेखा ना लांगी गई। तुम जो है ना, उन्होंने पूरा बांध एक पुल बनाकर पूरी बानर सेना जो है वो तुम्हारे इस तट पर आ गई है। बांध बनाया ना उन्होंने, पूरा बांध बनाकर इस तट पर आ गए। श्री राम जी के प्रताप को तुम अभी भी नहीं समझ पाए हो रावण। दशकंठ मतलब रावण से बोल रहे हैं कि तुम श्री राम जी के प्रताप को तुम नहीं जान पाए हो। तेल तेलनी तूलनी पूछ जरी न जरी, तुमने तेल तेल डाल कर पूंछ जलाने, हनुमान जी की पूंछ जलाने की कोशिश करी, मगर तुम पूंछ न जला पाए, मगर उन्होंने पूरी लंका जला दी। तो ये हैं श्री राम जी के दूत। सोचो श्री राम आएंगे तो तुम्हारा क्या होगा। इस तरीके से अंगद जो है वो एक दूत बनकर जब रावण के पास गए थे तो वो उनसे कहते हैं। अब चलिए इन्हीं सारे छंदों यानी तीनों छंदों के सार को समझते हैं। क्या है Ramchandra Chandrika केशवदास की प्रसिद्ध रचना जिसका एक अंश पाठ्य पुस्तक में संकलित है, यानी कि काफी बड़ी रचना है, सिर्फ छोटा सा अंश हमारे सामने प्रस्तुत किया गया है। इस अंश में तीन छंदों में पहला छंद सरस्वती वंदना के नाम से संकलित है। सरस्वती वंदना में कवि ने मां सरस्वती की उदारता और वैभव का गुणगान किया है। कवि कह रहे हैं मां सरस्वती की महिमा का वर्णन करना ऋषि मुनियों और देवताओं के द्वारा भी संभव नहीं है। मतलब उन्होंने बहुत बखानने की कोशिश करी मगर वो भी उनको पूरी तरीके से बखान नहीं पाए हैं। दूसरा छंद है, दूसरे छंद सवैयों में इन्होंने पंचवटी के महात्म्य का सुंदर वर्णन किया है एवं उसकी तुलना शिव के गुणों से करी है कि जैसे शिव अपार है, उनकी उनको कोई उनको कोई बखान नहीं सकता, उन्हें कोई तार नहीं सकता, उसी तरीके से ये पंचवटी भी है। यहाँ पर वो उतनी ही शांति और शुद्धता हमें देती है। अंतिम छंद जो है अंगद, वहां क्या दिया गया है, पाठ के अंतिम एवं तीसरे छंद में कवि ने अंगद द्वारा किए गए श्री रामचंद्र जी के गुणों का वर्णन किया है। वह रावण से कह रहे हैं कि राम का वानर हनुमान समुद्र को लांघ कर लंका में आ गया और तुमसे कुछ नहीं हुआ। रावण लक्ष्मण द्वारा खींची गई धनुरेखा भी पार नहीं कर पाए। अंगद उनसे कह रहे हैं कि वे राम के प्रताप को वो पहचाने, मतलब इतना सब कुछ होने के बाद भी वो राम के प्रताप को नहीं जान पाए हैं। तुम समझो रावण की अभी भी समय है, तुम इस युद्ध को छोड़ दो, सीता को छोड़ दो। ये चीज कह के दूत बन के वो गए थे। मतलब अभी भी तुम श्री राम के प्रताप को समझो, पहचानो और सीता को मुक्त कर दो और इस युद्ध से बच जाओ, नहीं तो तुम्हारी मृत्यु निश्चित है।
तो इस तरीके से हमने ramchandra chandrika के तीनों छंदों को यहाँ पर कंप्लीट किया। अब हमारे पास इसी पार्ट से रिलेटेड कुछ प्रश्न हैं। प्रश्न पहला है, दंडक पद का कथ्य क्या है समझाइए। यानी कि जो पहला वाला जो पद दिया गया है इसका हमें अर्थ समझाना है। क्या है, इस गद्य में एक केशवदास ने सरस्वती की वंदना की है। वे कहते हैं कि सरस्वती की उदारता का कोई वर्णन नहीं कर सकता। देव, सिद्ध पुरुष, श्रेष्ठ ऋषि, तपस्वी आदि उनके वर्णन करते करते थक गए, एक कोई भी इसमें सफल नहीं हो पाया। मतलब बहुत ज्यादा उन्होंने बखाना, लेकिन तब भी वो पूरी तरीके से उनके बारे में नहीं बता पाए। सरस्वती की उदारता नित नवी, नवीन रूप में प्रकट होती है, इसीलिए इसका वर्णन करना असंभव है। मतलब करना संभव नहीं है या असंभव है। क्यों? क्योंकि उनको हम जितनी बार देखते हैं उनमें कुछ नया ही दिखता है। तो इसलिए हम अगर जो हमने देखा, हमने लिखा, फिर हम दोबारा देखेंगे तो फिर हमें कुछ नया लिखेगा। जितनी बार हम देखते जाते हैं उनको कुछ नया ही दिखता है, इसलिए उनको हम पूरी तरीके से उनके बारे में नहीं लिख पाते। तो ये तो प्रथम छंद में आ गया। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू है, पंचवटी में कपटी व्यक्तियों पर क्या प्रभाव पड़ता है? यानी कि जो बुरे लोग हैं जब वो वहां पे आ जाते हैं तो उनके साथ क्या होता है? क्या है, पंचवटी अपने गुणों में शिव के गुणों के समान है। पंचवटी के प्राकृतिक सौंदर्य और सात्विकता के फलस्वरूप वहीं दुष्ट या कपटी लोग नहीं रह सकते। यदि ऐसे लोग वहां चले भी जाएं तो उनके कपट भाव स्वतः समाप्त हो जाते हैं। मतलब एक तो वहां रखते नहीं कदम, और अगर रख देते हैं तो उनके अंदर के जितने बुरे भाव हैं वो समाप्त हो जाते हैं, वो साधु के समान हो जाते हैं। जैसे शिव के सामीप्य में लोगों के कपट भाव खत्म हो जाते हैं, पंचवटी में कपटी व्यक्ति ही इनके सात्विक प्रभाव के कारण अपना कटप, कपट छोड़ देते हैं। यानी कि यहाँ इतना आ, क्या कहते हैं, सात्विक है, आध्यात्मिकता है कि जो इनके अंदर जो गलत भावनाएं होती हैं वो अपने आप ही समाप्त हो जाती हैं। वे कपट छोड़कर प्राकृतिक सौंदर्य एवं इसकी सात्विकता के फलस्वरूप सात्विक विचार वाले बन जाते हैं। यानी कि उनके अंदर के सारे कपट खत्म होके और जो यहाँ का सौंदर्य जैसा सात्विक है वो खुद भी वैसे ही सात्विक बन जाते हैं। प्रश्न संख्या तीसरा है, बांधियो बांधत सो ना बानियो उन बारिधि बांधी के बाट करी, पंक्ति में निहित उपकथा को अपने शब्दों में लिखिए। यहाँ पर जो ये पंक्ति दी गई है इसमें जिस कथा को बखाना गया है हमें वो कथा लिखनी है। क्या दिया है, रावण सीता को हरकर लंका ले आया, वहां सीता को ढूंढते हुए हनुमान आए।
जिन्हें रावण ने अपमानित किया। रावण ने बहुत अपमानित किया था हनुमान जी को। उसे अभिमान हो गया था कि जिसमें वह उचित अनुचित भूल गया है। अंगद उसे समझाते हुए कह रहे हैं कि श्री राम ने अपने एक वानर दूत को भेजा था जिसे तुमने बांधना चाहा, पर तुम उसे बांध नहीं पाए। यानी कि हनुमान जी को बांध के रखना चाहा मगर वो तुम उनको बांध नहीं पाए। और किंतु उन्होंने, श्री राम जी ने तो समुद्र को ही बांध लिया और उस पर रास्ता बना लिया। मतलब तुम उनके भेजे एक दूत को ना बांध पाए, लेकिन उन्होंने पूरे समुद्र को बांध लिया, अर्थात उस पर बांध बना लिया और उसे पार करके पूरी बानर सेना यहाँ तुम्हारे पास आ गई है। तो ये था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर, लक्षण ग्रंथों से क्या आश्रय। अब हमारे सामने जो है ना ये लक्षण ग्रंथ जो ramchandra chandrika है, ये लक्षण ग्रंथ है। ये क्या होते हैं लक्षण ग्रंथ, तो समझते हैं। इन ग्रंथों में श्रृंगार आलंबन के रूप में प्रयुक्त होते हैं एवं इन ग्रंथों में साहित्य शास्त्र का अनुसरण करते हुए छंद में नायक और नायिका को प्रमुखता प्रदान की जाती है। इन्हें लक्षण ग्रंथ कहा जाता है। लक्षण ग्रंथों में साहित्य शास्त्र के नियमों के अनुसार रचना की जाती है। तो ये जैसे हमारे सामने जो ये जो ग्रंथ आया, जो ये ramchandra chandrika है, एक लक्षण ग्रंथ है। लक्षण ग्रंथ में पौराणिक जो कथाएं होती हैं, जो जो हमारे नायक नायिका जैसे राम जी हो गए, सीता जी हो गई, इनको नायक बनाकर, या शिव जी हैं, सरस्वती जी हैं, लक्ष्मी जी हैं, इन पौराणिक करेक्टर्स को लाकर हमारे सामने रखा जाता है। उन पर छंद, उनको जो है उनके ऊपर छंद लिखे जाते हैं और छंद के माध्यम से लोगों को उनके लक्षण, यानी कि उनकी जो अच्छी बातें होती हैं उनको उन छंदों के माध्यम से बताया जाता है। जब हम उनको समझ जाते हैं तो मतलब हम उन सारी चीज़ों को अपने अंदर लेते हैं। तो ये सभी चीज़ें कहाँ होती हैं? साहित्य में। हिंदी साहित्य हम पढ़ रहे हैं ना, तो ये सभी साहित्य में समाहित की जाती है। तो ramchandra chandrika में जो है ना इस तरीके के बहुत से छंद हैं जो पौराणिक कथाओं से जो है प्रेरित हैं। जैसे कि अभी हमने एक पंचवटी वर्णन पढ़ा। पंचवटी बहुत फेमस है क्योंकि श्री राम वहां जाके रहे, वहां की शुद्धता, सात्विकता, आध्यात्मिकता, सौंदर्य अपरंपार है। तो वहां पर उसको रख के बताया गया कि वहां पे अगर कोई कपटी लोग भी चले जाएं तो उनके मन की जितना कपट है वो स्वतः अपने आप ही खत्म हो जाता है। तो मतलब यहाँ पर बताया गया है कि वो कितना शुद्ध और कितना पवित्र स्थान है। उसी तरह अंगद ने श्री राम का बखान किया, सरस्वती का बखान हम लोगों ने पढ़ा। तो यहाँ पर जो मेन करेक्टर्स हमारे नायक और नायिका हैं, उनकी अच्छे स्वभाव, उनकी विशेषताओं के बारे में हमें बताया जाता है।
तो ये हो गए हमारे लक्षण ग्रंथ और साथ ही हमारा इस चैप्टर का जो कंप्लीट चैप्टर रिवीजन है वो भी समाप्त हो गया। हमने फटाफट कर लिया क्योंकि हम चाहते हैं एग्जाम के टाइम हमारा समय कम लगे और हम फटाफट हर चीज़ को रिवाइज कर सकें। तो इसी तरीके के और भी हम वीडियोस लेकर आ रहे हैं आपके कंप्लीट चैप्टर रिवीजन के, तो उन्हें आप कैसे देखेंगे उसके लिए आपको आना होगा हमारे चैनल magnetsbrain.com पे। जब आप वहां पर आएंगे तो आप देखेंगे cbse इंग्लिश मीडियम, आपको करना है सिर्फ उसे क्लिक। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे one shot revision आ जाएगा। आप इसे क्लिक करिए, क्लिक करते ही आपके सामने जो है वो सभी क्लासेस आ जाएंगी जिनमें one shot revision अवेलेबल है। बस आपको अपनी क्लास सेलेक्ट करनी है। आपकी क्लास है यहाँ पे ट्वेल्थ, इसे आप जैसे ही वॉच now है वहां पे क्लिक करिए। बस क्लिक करने का ही काम है, फटाफट समझ लीजिए क्योंकि आपको रिवीजन करना है। तो बस इसे क्लिक करेंगे और आपके सामने देखिए ये पूरी जो है ट्वेल्थ की प्लेलिस्ट आ जाएगी। अब इसमें आप देख रहे हैं सभी सब्जेक्ट्स हैं। अब आपको ढूंढना है हिंदी। हिंदी यहाँ पे full chapter one shot revision दिया हुआ है, आप इसे क्लिक करेंगे। क्लिक करते ही आपके सामने सारे चैप्टर्स आ जाएंगे। जो भी चैप्टर आपके एग्जाम में आने वाले हैं, यानी कि जिसे आप रिवाइज करने वाले हैं, उसे फिर से क्लिक करिए और क्लिक करते ही आपके सामने इस तरीके से वीडियो स्टार्ट हो जाएगा और फटाफट वीडियो देख के फटाफट रिवीजन कर लीजिए। रिवीजन तो करिए, लेकिन साथ में हमारा एक और चैनल है Magnet Brains हिंदी, इसे भी सब्सक्राइब करिए। आपके पहचान में, जान में, रिश्तेदार में अगर कोई हिंदी मीडियम में है तो उसे बताइए ताकि वो भी इस तरीके से क्लिक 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 करके फटाफट अपना रिवीजन करता रहे और उसे पढ़ाई में किसी भी तरह की कोई परेशानी का सामना नहीं करना पड़े। क्यों? क्योंकि हमारा चैनल आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझता है कि आपकी परेशानी क्या है और उसका सोल्यूशन हम लेकर आते हैं। हमारे चैनल पर सभी कंटेंट टोटली अरेंज है, आपको एक टॉपिक देखने के बाद दूसरा टॉपिक देखने के लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होना पड़ता। इसीलिए हमारे चैनल के साथ बने रहिए, इसे लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you for watching, bye bye.